निडिल दोस्तों इंजेक्शन लगाते समय जब सुई हमारी बॉडी के अंदर जाती है तो उसे माइक्रोस्कोप में देखने पर इस तरह का नजारा दिखाई देता है जिसमें आप साफ साफ देख सकते हैं कि किस तरह से ये निडिल हमारी स्किन को चीरते हुए हमारी बॉड ऐसे फ़ाले के अंदर जाती है और इसी सुई को शरीर के अंदर से निकालने के बाद माइक्रोस्कोप में कुछ इस तरह से दिखाई देता है nhất कुरूनग वायरस दोस्तों गहarinें कभी आतनक का दूसरा नाम यानि नहीं देखा तो आज देख लीजे देखिए जब करोना के मरीज का मास्क लेकर उस मास्क को माइक्रोस्कोप में बहुती ज़ादा जून किया गया तो बिलकुल लास्ट में वाइरस दिखाई देने लगा जो कि बहुते खतरनाक देख रहा था वैल्ग्रो मैजिक टेप दोस्तों बहुत सारी चीजों में इस्तिमाल होने वाले इस मैजिक टेप से आपने भी कभी न कभी तो जरूर खेला ही होगा लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिरे टेप वर्क कैसे करता है देखिर दोस्तों इस टेप को माइक्रोस्कोप में द पर फज जाते हैं बॉल पैन दोस्तों पैन हमारी जिंदगी का सबसे इंपोर्टन हिस्सा है लेकिन कि आपको पता ये पैन आखिर वर्क कैसे करती है देखिए दोस्तों अगर आप पैन के नीचले हिस्से को माइक्रोस्कोप में जूम करके देखोगे तो क्यों इस तरह दिख दोस्तों कि आपको पता है दुनिया में सब के फिंगर प्रिंट अलग अलग कैसे होते हैं तो चलिए जानते हैं जब फिंगर को माइक्रोस्कोप के नीचे रख कर जूम किया गया तो बिल्कुल क्लियर दिखाई देने लगा जिसमें आप साब साब देख सकते हो कि फिंगर अलग अलग होते हैं Human tongue दोस्तों जीब हमारे शरीर का इतना important हिस्स है कि इसके बगार ना तो हम बोल पाएंगे ना ही कोई स्वाद ले पाएंगे लेकिन क्या आपने कभी अपनी जुबान को माइक्रोस्कोप में देखा है दोस्तों हमारी जीब पर बहुत सारे नुकीले कांटे होते हैं इन कांटों को हम अपनी नॉर्मल आखों से नहीं देख पाते लेकिन माइक्रोस्कोप में देखने पर हमारी जीब के नुकीले कांटे बड़े आसानी से दिखाई देते हैं दोस्तों, ये काटे इंसानों की जुबान पर तो छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन जानौरों की जुबान पर ये काटे बहुत बड़े-बड़े होते हैं। Human Blood दोस्तों, क्या आपने कभी खून को माइक्रोस्कोप में देखा है? वैसे तो हमारी नॉर्मल आँखों से खून इस तरह से लिक्विड शेप में दिखाई देता है। आपको clearly इन पत्तियों के उपर छोटे-छोटे छेद दिखाई देंगे। इन्ही होल्स के जरिए सूरज की रोश्नी प्लांट के अंदर जाती है, जिससे पौधों को खाना बनाने के लिए एनरजी मिलती है। Guard Bacteria दोस्तो बैक्टीरिया का नाम तो आपने सुनाई होगा, लेकिन क्या आपको पता है बैक्टीरिया आखर दिखता गयसे है। तो चलिए जानते हैं। ये आपको पता ही होगा कि दही में बहुत सारे बैक्टीरियाज पाई जाते हैं। इसलिए जब दही को माइक्रोस्कोप में देखा गया तो उसमें बहुत सारे छोटे छोटे बैक्टिरिया मूव करते हो दिखाई दिए अब आप सूच रहे होंगे जब दही में इतने सारे बैक्टिरिया होते हैं तो हम दही को खाते क्यों हैं तो हम आपको बता दे, दही में मौजूद बैक्टिरिया, हमारी बरड़ी को कोई नुक्साने पहुचाते SPERM दोस्तों कि आपने कभी SPERM को माईक्रोस्कोپ में देखा है? देखे दोस्तों स्पर्म को माइक्रोस्कोप में देखने पर एक अलग ही दुनिया दिखाई देती है जिसमें बहुत सारे स्पर्म इधर अगर मूव कर रहे हैं ये स्पर्म आजाद होने के लिए तड़प रहे हैं क्योंकि ये एक नई जिंदगी देना चाहते हैं ग्रास इन माइक्रोस्कोप दोस्तों आपको याद होगा बचपन में घास को तूड़ने से कभी-कभी हमारा हाथ कट जाता था चले इसकी वज़ाए हम माइक्रोस्कोप में दिखते हैं जैसे नाखुन निकालना, शेविंग करना, लेकिन क्या आपने कभी बेड को माइक्रोसकोप में देखा है, जब आप एक बिल्कुल new बेड को माइक्रोसकोप में देखोगे, तो वह इस तरह से दिखाई देगी, बिल्कुल शार्प और अगर बेड को इस्थिमाल करने के जब हमने razor और trimmer से कटे हुए बाल को microscope में रखा तो result हमारे सामने आ गया जिसमें आप देख सकते हैं razor से कटा हुआ बाल बिल्कुल सीधा है और trimmer से कटा हुआ बाल ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने खीच के निकाला हो बहुती ज़्यादा damage लग रहा है इसलिए trimmer से कटा हुआ बाल बहुती slow grow करता है Ant face दोस्तों चींटी को microscope में देख कर आपके हूश उड़ जाएंगे क्योंकि मासूम से दिखने वाली चींटी microscope में बहुत खतरनाक दिखती है और चींटी के face की microscopic image देख कर कोई भी डर जाएगा Sand दोस्तों rate एक ऐसी चीज है जिस पर कोई ज़्यादा ध्यान नहीं देता वैसे हमारी normal आँखों से rate के सभी particle बिलकुल बराबर shape में दिखाई देते हैं लेकिन अगर आप rate को microscope में देखेंगे तो आपको यकीन ही नहीं आएगा कि ये rate ही है क्योंकि rate के particle microscope में खुबसूरत मोती की तरह दिखाई देते हैं और सभी particle अलग-लग size और अलग-लग color के दिखाई देते हैं Needle and Thread अब ज़रा सुई और धागे को भी microscope में देख लो ये जो आपको बहुत सारे धागे दिखाई दे रहे हैं असल में ये एक ही धाग है जो कई कच्चे धागों से मिलकर बनता है लेकिन हमारी normal आँखों से एक ही दिखाई देता है इसलिए तो धागे और सुई के बीच का सफर कितना दूर हो जाता है दोस्तों ये तो आपको पता है होगा कि मोर हमारा राष्ट्रिय पक्षी है और मोर कितना हुपसुरत होता है लेकिन क्या आपने कभी मोर के पंक को माइक्रोस्कोप में देखा है दोस्तों मोर के पंक को माइक्रोस्कोप में देखने पर ऐसा लगता है जैसे बहुत हुपसुर धागे हूँ और इसकी बुनाई कुछ इस तरह दिखाई देती है जिससे समझना बड़ा मुश्किल है Human Eye दोस्तों आखे हमारी शरीर का सबसे important हिस्सा है आखों के बगार हमारी जिंदगी कैसी होगी ये तो हम सोच भी नहीं सकते लेकिन कि आपने कभी आखों को माइक्रोस्कोप में देखा है देखी आखों को माइक्रोस्कोप में देखने पर ऐसा लगता है जैसे हम किसी और ही दुनिया में आ गए हूँ माइक्रोस्कोप में हमारी आखों के बीच में एक बहुत ही बड़ा होल दिखाई देता है लेकिन ये कोई हूल नहीं बलकि हमारी आखों के लेंस हैं